कोई अगर नौकरी करता हो तो उसको गोट फार्मिंग कर लेना चाहिए। जब पिछले बार हमने वीडियो किया तब कितनी बकरी? ये तमाम चीजें ये कर सकती हैं। ये मशीन कितने की है भाई? नमस्कार दोस्तों, मैं omprakash ausar. इस वीडियो पर हम जहां पे मौजूद हैं इस गोट फार्म को हमने आज से 1.5 साल पहले फिल्माया था और इस गोट फार्म की खासियत ये है कि इसके जो ऑनर हैं उन्होंने नौकरी छोड़ के गोट फार्मिंग की शुरुआत की थी और हम 1.5 साल के बाद दोबारा समझने पहुंचे हैं कि कोई आदमी नौकरी छोड़ के गोट फार्मिंग करता है यानी कि बकरी पालन करता है तो कितना आसान है, कितना कठिन है और वो कितना सफल हो पाता है, कितना असफल रहता है, ये भाई साहब से हम समझने जा रहे हैं। फार्म का क्या नाम है भैया और जगह की हम बात करें तो?
पवार एग्रो फार्म। ये दहीगढ़वा हट्टा, बालाघाट,
हाँ, बालाघाट। और इसका ब्लॉक क्या है?
ब्लॉक किरनापुर,
बालाघाट मध्य प्रदेश है, ब्लॉक किरनापुर है और एड्रेस भैया बता रहे हैं।
किरनापुर।
और आपका शुभ नाम?
सतीश पवार।
सतीश पवार जी हैं। तो चलिए उनसे डिटेल पे समझते हैं कि किस तरीके से गोट फार्मिंग करते हैं, किस तरीके से नौकरी छोड़ी और किस तरीके से इस काम को शुरू किया और अभी तक कहां तक पहुंचा पाए हैं। 1.5 साल के बाद हम इस जगह को दोबारा फिल्माएं, लेकिन उससे पहले कहूंगा अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें जिससे इस तरीके के वीडियो के जानकारी मिलते रहे। अगर ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लें। अच्छा, अभी कुछ बातें कर लेते हैं, फिर बकरियों को देखते हैं, फिर शेड को देखते हैं, है ना। अच्छा, ये चीज बताइए कि हमने 1.5 साल पहले फिल्माया था, उससे कितने साल पहले शुरू किया था
जी। उसके 6 महीने पहले ही किया था मैंने।
और उससे पहले क्या जॉब थी?
उसके पहले तो आईटीआई में गेस्ट फैकल्टी थे, उसके बाद फिर अपना कंस्ट्रक्शन में थे।
अच्छा, पढ़ाई कहाँ तक की आपने?
जी। मेरा डिप्लोमा है मैकेनिकल से इंजीनियरिंग।
मैकेनिकल से डिप्लोमा है, उसके बाद इंजीनियरिंग की जॉब किए हैं और फिर वो जॉब छोड़ दिए हैं, है ना, यही है?
जी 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 सर। Yes sir.
तो वो जॉब कब छोड़ा आपने?
वो 2019 में सर कोविड लगने के, मतलब कोविड में यहाँ आ गए थे तो यहीं फंस गए, तो फिर कुछ छूट गई जॉब से, ऐसा कहना चाहिए।
अच्छा, लेकिन जब हम पिछले बार वीडियो की तो उस समय नौकरी छोड़ने के बाद फार्मिंग की कठिनाई और सफलता, आपको उतना स्वाद, मतलब खट्टा हो या मीठा हो, आपने चखा नहीं रहा होगा, है ना।
जी जी। नहीं सर।
मैंने खैर चख लिया था नौकरी छोड़ने के बाद के स्वाद को।
जी।
तो सबसे फर्स्ट रिएक्शन ये है कि कितना कठिन रहा।
काफ़ी कठिन रहा सर, क्योंकि नई जगह पे नई चीज़ करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, क्योंकि सारी चीज़ें यहाँ पे ये नई ही थी, क्योंकि एकदम खेत के बीचों बीच में नया कुछ करना बहुत डिफ़िकल्ट था।
हम्म
यहाँ पर क्या है, बारिश के समय में खेतों में पानी भर जाता है, तो उसके लिए फिर हमने इसको गड्ढा खुदवाए, टाका बनाया, तो वो मछली के काम आ गया और उसकी मिट्टी यहाँ काम आ गई, तो वो करवाए।
हम्म हम्म
फिर उसके बाद फिर काफ़ी चीज़ें हैं जो जैसे ग्रीन फूडर है और बाकी दूसरी चीज़ें हैं, जैसे ट्राई फूडर भी की भी यहाँ पे वैसा अवेलेबिलिटी नहीं है।
हम्म
सब धान बोते हैं तो धान का ही पैरा मिलता है, तो बहुत दिक्कत गई। और फिर उसकी पैराकुट्टी नहीं होती हमारे यहाँ पे, डायरेक्ट नहीं होती यहाँ पे, तो जिसके कारण अपने को पैराकुट्टी खिलाने में भी तकलीफ़ है।
हम्म। अच्छा, पैराकुटी की बड़ी मशीन नहीं होती आपके यहाँ पे? हाँ।
और अपने को जैसे गेहूं का भूसा है, चने का भूसा है, वो भी नहीं मिल पाता है। अधिकतर क्या है, धान की खेती होती है, धान के बाद फिर यहाँ कुछ नहीं होता है।
अच्छा, नहीं, मैं आर्थिक दृष्टिकोण से और पारिवारिक दृष्टिकोण से और सामाजिक दृष्टिकोण से नौकरी छोड़ने के बाद के परिस्थितियों का विश्लेषण चाह रहा हूँ।
अच्छा।
बकरी पालन तो हम समझेंगे, ये इसको कैसे देखते हैं?
जी जी।
और
पारिवारिक में ऐसा है सर कि जैसे यहाँ हमारे रिलेशन वाले थे तो उनके भरोसे हमने किए थे, तो उतना जैसा कहना चाहिए उनको भी कुछ ज़्यादा आस थी कि यहाँ से ज़्यादा रिटर्न हो सकता है, पर हमें तो पता था कि नहीं होगा। तो पारिवारिक क्या ऐसा है कि परिवार तो साथ था, लेकिन हमें दूर रहना पड़ता है क्योंकि बालाघाट में घर है और यहाँ पे अपना फार्म है, तो हमें कुछ दिन यहाँ रहना पड़ता है, कुछ दिन वहाँ रहना पड़ता है।
हम्म हम्म
जैसे कोई प्रॉब्लम आ गई तो वहाँ रहो, बाकी टाइम अपने को यहाँ देना पड़ता है।
हम्म
तो बकरी पालन में ऐसा है कि किसी के भरोसे नहीं कर सकते, हमको खुद को करना पड़ेगा। और वैसा हमने पहले एक्सेप्ट नहीं किए थे कि ऐसा हो सकता है कि हम लेबर के भरोसे छोड़ दें तो वो सब काम कर लेगा, वो कोई काम नहीं करते हैं, हमें खुद को करना पड़ेगा। और तो परिवार को ऐसा है कि हमें अभी समय नहीं दे पा रहे हैं।
हम्म
और सामाजिक की ऐसी है कि समाज को भी हम समय नहीं दे पाते। क्यों? क्योंकि नया काम है, इसमें अगर हम ज़्यादा समय नहीं देंगे तो बिजनेस उतना सही से काम नहीं करेगा।
हम्म हम्म। अच्छा।
और समाज वाले भी फिर ये है कि सब यही बोलते हैं, अधिकतर क्या सभी लोग बोलते हैं कि अच्छा वाला जॉब और सब कुछ छोड़ के और अपना मतलब ये क्या काम करके बैठे हो। और उसके साथ साथ ये है कि अपना ये काम को बहुत निचला स्तर का देखा जाता है।
ठीक है। तो ये है। और आर्थिक दृष्टिकोण में जैसे नौकरी पे पर मंथ पेमेंट आता है तो लोग रेडी रहते हैं, घर में परचेसिंग को सब तैयार रहते हैं कि फला तारीख को पेमेंट आएगी, 10 तारीख को, तो 11 तारीख से हमको ये सामान लेने हैं।
जी। जी सर। जी।
लेकिन इस पे ऐसा है नहीं।
हम्म।
तो ये यहाँ की परेशानियों को जरा समझाइए।
आर्थिक स्थिति के लिए सर मेरा अभी खर्च कुछ है नहीं ज़्यादा, और मिसेस का भी नहीं है, और छोटा मोटा जो खर्च होता है तो वो हम कर लेते हैं।
हम्म
और क्योंकि ये हमारी जो ज़मीन भी है 2.5 एकड़ है, तो उसमें से हम धान वगैरह पका लेते हैं तो कुछ हो जाता है।
हम्म।
और बस उसी से हो जाता है, अदर तो कुछ है सोर्स है नहीं अभी इनकम का।
तो कोई अगर नौकरी करता हो तो उसको गोट फार्मिंग कर लेना चाहिए फिर?
बिल्कुल नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से। <laughs> क्योंकि मैं नहीं हो ये तो खैर मैं जिस स्थिति में हूँ और जिस स्थिति में मैंने किया हूँ उसके हिसाब से तो नहीं करना चाहिए। और जैसे कोई है, जैसे बाहर कमाने जा रहा है, 10-12 हज़ार की नौकरी कर रहा है और अपना खुद का गांव है, मेरा ये गांव नहीं है, तो अपना खुद का गांव है, वहाँ के वो वातावरण से सब कुछ से परिचित है, उसके गांव के आइट साइड में जंगल है या फिर उसकी कुछ अच्छी थोड़ी ज़्यादा ज़मीन है, जैसे 3 एकड़ या 2 एकड़ भी है तो वो कर सकता है, 100 बकरी आराम से पाल सकता है 2 एकड़ ज़मीन में भी।
हम्म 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 हम्म
आधी एकड़ में अगर वो ग्रीन फूडर लगा ले और बाकी के समय में ड्राई फूडर का अरेंजमेंट कर ले और बाकी चीज़ों का कुछ कर ले, तो वो आराम से पाल सकता है। 100 बकरी आराम से 2 एकड़ वाला आराम से पाल सकता है। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि मेरे को जो प्रॉब्लम आई वो जो लोकल का है उसको भी आए, उसको ज़रूरी नहीं है। जिसके अगर थोड़ा बहुत चराने का साधन है तो वो कर सकता है, और नहीं भी है तब भी कर सकता है, पर वो लोकल का होना चाहिए, उसका परिवार का सपोर्ट होना चाहिए उसके साथ।
हम्म
जैसे अगर उन्होंने फार्म डाला तो उसका परिवार साथ में रहना चाहिए, परिवार साथ में रहेगा तो वो पूरा टाइम यहीं पर देगा, तो वो कुछ नया एक्स्ट्रा सोर्स भी जनरेट कर सकता है।
हम्म।
जैसे हमने मुर्गी पालन का भी करे तो वो मुर्गी पालन में हम भी फेल हो गए कि कभी नेवला आके खा जा रहा है, कभी बिल्ली, हम रहते नहीं थे, कभी कभार रहते थे, और अगर रह भी रहे हैं तो आउट साइड की कुछ और भी चीज़ें थी जो हमसे नहीं समझ पाई, क्योंकि हम एग्रीकल्चर से उतने ज़्यादा जुड़े नहीं थे, क्योंकि हम पढ़ाई लिखाई करें, जॉब करें, बाहर रहें, तो बहुत सी चीज़ें थी जो यहाँ आने के बाद पता चली कि यार ये चीज़ें हमको नहीं करनी चाहिए थी।
क्योंकि आप यहाँ रहते नहीं हैं।
तो ऐसा है कि नौकरी के बाद कर सकते हैं, अगर कम सैलरी है, अगर आपकी जॉब है कम सैलरी वाली है तो आप इसको कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। कम से शुरू करके 10 बकरी बहुत होती है, 10 बकरी से आप एक साल तक करके देखो। पर ऐसा है कि थोड़ा बहुत इनकम का सोर्स होना चाहिए बाहर से, कि आपका घर का खर्च ज़रूरी नहीं है कि मेरी मिसेस और मेरा खर्च नहीं है, वैसा दूसरे का भी ना हो, दूसरे के भी और भी खर्च होते हैं।
उसमें सिचुएशन ये है कि अगर मुझे ऐसा लगता है कि अगर 10 से 12,000 13,000 का कोई काम करता है और वो काम जो है परमानेंट ना हो और वो काम घर से बहुत दूर हो और आपको अलग से किराया लेके रहना पड़ता हो, तो उस कंडीशन पे बेस्ट है, कर सकते हैं आप अपने घर पे कर सकते हैं।
जी। जॉब कर जी। हाँ। हम्म, रहना पड़ता है। बेस्ट हो सकता है अपने घर पे, हाँ।
फिर अपना घर होना चाहिए और अपनी ज़मीन होनी चाहिए, तो और उसके लिए एक्स्ट्रा जगह होना चाहिए बचा खुचा, वहाँ पे आप कर सकते हैं।
जमीन होनी चाहिए सर। हाँ, वहाँ पे हो आराम से हो सकता है।
ये मेरा ओपिनियन है।
जी।
और इसी के साथ फिर एक चीज़ और बनता है कि आपके बच्चे जो हैं, अगर आप नौकरी कर रहे हैं उस कंडीशन को मैं समझा रहा हूँ, आपके बच्चे जो हैं क्लास 4-5 से ऊपर ना गए हों, छठवीं सातवीं आठवीं ना गए हों, तो फिर आप कर सकते हैं।
जी। हम्म। हाँ। जी।
मतलब आपकी उम्र 25-30 के बीच है और बच्चे बहुत छोटे हैं, मतलब 1-2 क्लास के नीचे हैं, तो आप कर लें तो बेहतर है।
और जी। हम्म। जी।
और उसके बाद के अगर लोग करेंगे छठवीं सातवीं आठवीं के बच्चों के बाद, अगर आप हैदराबाद में रहते हैं, मान लो मैं इंदौर में रहता हूँ, और फिर आपको आके दुर्ग पे करने हैं, दुर्ग के गांव में जाके करने हैं, तो उनके सेटिंग पे दिक्कत हो सकता है।
जी। हम्म। <chuckles> जी। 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 बहुत ज़्यादा।
तो वो लोग सोच समझ के कदम उठाएं।
हाँ, बहुत हाँ सर।
ये उनके लिए ज़रूरी है, है ना। और फिर अगर कोई करना भी चाहता है तो इंतजार कर लो फिर अपने 60 होने का।
जी। हाँ।
जब आपका उम्र 60 हो जाए Retirement के, पैसा वैसा कमा लो तो लौट के अपने घर आ जाओ, फिर कर लो।
<chuckles> Yes sir. लो। हाँ, Yes sir.
ये एक सिचुएशन बेस्ट है, ठीक है ना।
हाँ, बहुत, हाँ सर।
इस तरीके से कर सकते हैं।
जी सर, बिल्कुल सही है सर।
और कोई 30 साल 40 साल के उम्र में टर्न मारने की कोशिश ना करें, नहीं तो फंस जाएंगे, क्योंकि उस समय आपकी बेटी की उम्र 15 साल 14 साल होते रहेगा, फिर बेटे का उम्र होता रहेगा, फिर उनका करियर बनाना है, आपको पैसे की ज़रूरत है, और उस परिस्थिति पे आप बिजनेस को ही टर्न मार रहे हैं तो आप मुश्किल में फंस जाएंगे, आपका पैसा फंस जाएगा, ये हो जाएगा।
फँस जाएँगे। हाँ।
ये मेरा सोच है, यही है।
हमारा भी यही है सर।
इसी के साथ एक और सिचुएशन है जिसमें मैंने भाई साहब से चर्चा की। वो सिचुएशन आपने भी देखा होगा, मैंने भी देखा है, इन्होंने भी देखा होगा, सबने देखा होगा। हम लोग क्या किए, मैं भी डिप्लोमा वाला, आप भी डिप्लोमा वाले, बहुत लोग होंगे जो इंजीनियरिंग की पढ़ाई किया या अदर फील्ड की पढ़ाई की।
जी। यस सर। हाँ, बहुत है सर। जी।
वो जब पढ़ाई कंप्लीट होता है तो सबको चस्का होता है नौकरी करने का।
जी, जी।
हम गए नौकरी करने, 4000 के ट्रेनी बने, 3000 के ट्रेनी बने, 9000 के ट्रेनी बने।
जी। हाँ, ट्रेनी बने हैं। हाँ, हाँ।
यही हमने प्राइवेट कंपनियों पे किया और वहाँ से चलते चलते अच्छी कंपनियों तक पहुँचे।
जी।
जैसे मैं मोनेट पे भी रहा हूँ, और ये उषा मार्टिन पे भी रहा हूँ जो अब टाटा स्टील है।
समझ गए। जी। जी। हाँ।
तो अच्छी कंपनियों तक भी पहुँचे, लेकिन प्रेशर वही का वही रहता है।
वही रहता है सर, हाँ।
हाँ, मैनेजर तक भी मैं पहुँचा, लेकिन प्रेशर वही का वही रहता है।
<chuckles> वही रहता है।
तो और तनख्वाह जो होता है, मान लो आपकी तनख्वाह 60 हो गई, 70 हो गई, 90 हो गई।
यस सर, हाँ। जी।
जैसे 2014 पे जब मैं छोड़ा तब मेरी तनख्वाह थी 50,000।
जी सर।
अब कोई कह देगा ये झूठ बोल रहा है, लेकिन उस समय का पेमेंट स्लिप है मेरे पास, <laughs> ठीक है, तो उतना होता है।
<chuckles> जी।
तो मैं सिचुएशन को समझा रहा हूँ किसी भी नौकरी वाले के लिए। तो उस परिस्थिति पे क्या होगा, आप जब गांव आएंगे अपने, तो आप उस लड़के की बराबरी भी नहीं कर सकते जो आपके साथ 12वीं पढ़ रहा था।
हाँ। <unintelligible>
वो गांव पे ही आज 60,000 कमाने की हैसियत पे पहुंच गया होगा।
सही बात है सर, बिल्कुल होता है।
ऐसा होता है ना। और आपको लगेगा फिर उस वक्त कि मैं क्या गया, क्या खोया, क्या पाया जग में, ये उस वक्त आपको लगेगा।
हाँ।
तो ये सिचुएशन होता है नौकरी वालों के साथ। लेकिन बच्चे बड़े हो गए हैं, उम्र ज़्यादा हो गया, तो 60 के इंतजार करके ही नौकरी छोड़े। अब हम चलते हैं बकरी पे। आओ भैया। हाँ, तो ये जो है, अब पिछले बार हमने देखा था और इसमें एक डेवलपमेंट दिखाई दे रहा है, ये और ये वाला सेक्शन आपने रेडी किया है।
सर वो क्या बोलते हैं, मुर्गी की रखे थे ना, तो वो मुर्गियाँ जो है वो क्या बोलते हैं इसको ऊपर से नहीं आ पाती थी, तो अंदर ही रहती थी, इसलिए लगाए थे।
हाँ, अच्छा, मुर्गियों के लिए लगाए थे, बकरियों के लिए नहीं है,
जी, और ये तो बकरियों के लिए ये दूसरी जाली है।
दूसरी जाली है।
जी।
अच्छा ठीक है, अभी हम चलते हैं भीतर की तरफ। आ जाइए सर। अच्छा सर, एक चीज़ बताइए, जैसे हमें भीतर आए हैं, बहुत सारी बकरियां यहाँ दिखाई दे रही हैं, तो जब पिछले बार हमने वीडियो किया तब कितनी बकरी थी?
हाँ सर। तब सर 17 या 18 बकरी थी और अभी 22 26 नग है, छोटे बड़े मिला के।
हाँ हाँ
तो उसमें से कुछ बकरियां हैं जो मैंने निकाल दिया, जो मतलब अपने समझ की नहीं थी, तो उनको बेच दिया और कुछ-कुछ रखी हैं जो अच्छी हैं, उनको रखे हुए हैं।
हाँ हाँ हाँ।
और अभी थोड़ा फीडिंग मैनेजमेंट ठीक नहीं होने की वजह से थोड़ा-सा डाउन है।
अच्छा, तो इस दरमियान पे कितनी बकरियां आपने सेल की होगी?
सर मैंने 8 नग किया हूँ बकरी और बकरे मिला के कुछ बकरे थे, 4 बकरे और 4 बकरे और तो 5 बकरियां करके ऐसे मिला के।
हाँ। अच्छा, हमारे शूटिंग करने के बाद यानी 1.5 साल के दरमियान 8 बकरे, 8 आपने सेल किए, तो कितना पैसे का बना होगा?
जी। हाँ, 8-9। वो सर ज़्यादा महंगे नहीं बिके हैं, वो वही ज़्यादा से ज़्यादा होंगे 8 6-7 हज़ार के रेट से बिके थे।
बिके हैं।
हाँ।
और क्वांटिटी पे कितना इंक्रीज हुआ?
क्वांटिटी पे नहीं हुआ है सर ज़्यादा, क्योंकि पता नहीं वो मेरा फीडिंग मैनेजमेंट है या कुछ और के कारण वो क्रॉस नहीं हो पाई जल्दी जल्दी बकरियां, तो नहीं हुआ है।
हाँ हाँ।
और मैंने कुछ जो जी।
और ये जमुनापरी क्रॉस की भी बकरियां हैं, थोड़ा टाइम लेती होंगी, टाइम लेती होंगी ना।
हाँ, टाइम तो लेती है। हाँ।
ये देख रहे हैं, जैसे इन बकरियों को अभी हम देख रहे हैं जमुनापरी क्रॉस की है, लेकिन आपके यहाँ बच्चा पैदा हुआ है, ये तो है ना, अभी तो मुझे दिख रहा है।
जी। जी। हाँ।
जैसे कि 1 2 3 बच्चे यहाँ दिख रहे हैं मुझे, ठीक है, ये अभी हुए होंगे।
जी। जी।
फिर ये बच्चा भी आपके यहाँ हुआ होगा, और फिर ये 2 बच्चे भी आपके यहाँ हुए होंगे, फिर ये 2 बच्चे भी आपके यहाँ हुए होंगे, फिर वो उधर छोटे छोटे भी हुए होंगे आपके यहाँ।
जी। जी हाँ सर, अभी है ना ये 4 हुए हैं, एक ये है और 3 बच्चे वो भाग गए उधर।
3 बच्चे उधर भागे, तो बच्चे बहुत सारे हुए भी हैं और आपने बेचे भी हैं, लेकिन ये ग्रोथ भी थोड़ा स्लो है।
हाँ। हाँ जी सर, हुए हैं। जी। स्लो ऐसा है कि सर जानवर मैं रख नहीं पा रहा हूँ और थोड़ा सा मेरा मैनेजमेंट ठीक नहीं रहा, क्योंकि थोड़ा मैं पारिवारिक स्थिति के कारण उतना समय नहीं दे पा रहा हूँ और थोड़ा सा व्यवस्थित नहीं है अभी फार्म।
हाँ। अच्छा ठीक है, अभी हम जरा सेट को दिखाते हैं।
धीरे धीरे। जी।
सेट को तो पिछले बार भी हमने दिखाया हुआ था। ये चराई पे रहती हैं।
नहीं सर, सब स्टॉल फिट पे यहीं पे लाके डालते हैं।
अच्छा, सब यहाँ लाके डालते हैं।
जी जी।
ये स्टॉल फिट पे है।
क्या है बच्चे हैं ना, वो क्या है ना सर, इसको वो उनके जैसे बनाना था, मातृ जी ने बनाए वैसा वो ऊंचा तक बनाना था, पर मैं बना नहीं पाया।
हाँ नहीं ठीक है, ये ट्रे आपने बनाया है।
जी सर।
इसके अलावा इनके बैठने के लिए पटरी बनाई है।
हाँ
और ये सेट हमने पिछले बार दिखाया था। सेट की साइज क्या है
ये सर 20 बाई 50 है।
और कितना खर्चा किए हैं सेट पे?
इसमें तो उस 1.5 लाख के करीब का था सर, बाकी तो कंस्ट्रक्शन तो मैनेज किया हूँ।
हाँ
कहना चाहिए बस ये सामान लाए थे और मैंने खुद ने वेल्डिंग वगैरह का काम मैंने किया था, तो उसका कॉस्ट बच गया था।
हाँ, तो नेपियर तो आप लगा के रखें, इसके अलावा इसके चराई पे कुछ अरेंजमेंट नहीं किया है?
जी। पत्तियाँ कभी कभार पत्तियाँ ला लेते सर, बाकी उसके अलावा कुछ नहीं है। थोड़ा बहुत चने का वो था भूसा।
हाँ,
और असल में बकरियों को गर्मी के समय का जो धान रहता है उसका पैरा भी अगर अपन ऐसे डाल दो तो खा जाती हैं।
इनको पैराकुट्टी का अरेंजमेंट कर दो तो अच्छा हो जाएगा।
हाँ, अरेंजमेंट करने हैं, लाए हैं ना सर, चाप कटर लाए हैं उसको
चाप कटर लाए, कहाँ पे है जरा दिखा दीजिए। ये देख रहे हैं, ये मशीन भाई साहब ने लिया है, ये पैराकुट्टी बना देगी,
जी। हाँ सर, पैराकुट्टी बना देगी बताएं वो।
नेपियर भी काट देगी, और इसके अलावा आटा वगैरह भी कर सकती है क्या?
हाँ सर।
क्योंकि ये देख रहा था मैं तो ये लग रहा था।
हाँ, ये आटा। जी जी। हाँ, ये आटे के लिए और अपना दलिया बनाने के लिए, जैसे अपने बकरी को मक्का लाए तो खड़ा मक्का नहीं देना रहता है, उसको थोड़ा दलिया बना के देंगे तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा डाइजेस्ट होता है उसको।
तुम वो दलिया भी बना सकती है।
जी, दलिया बना सकती है।
ये तमाम चीज़ें ये कर सकती हैं ये मशीन। कितने की है भाई?
ये यहाँ आके पर 35,000 में पड़ी है अपने को।
तो ये कहाँ से खरीदे?
ये सर मैंने राजकोट से मंगवाया हूँ।
राजकोट से मंगवाए हैं, ऑनलाइन मंगवाए?
जी, Yes sir.
क्या उनसे बात करके मंगवाए?
हाँ, बात करके मंगवाया।
कितने HP का मोटर लगा है?
3 HP का मोटर है।
3 HP का मोटर लगा है।
जी, सिंगल फेस।
इस तरीके से सिंगल फेस, तो इस तरीके से है।
जी।
इधर से डालेंगे उधर निकलेगा क्या?
नहीं, उधर से डालेंगे यहाँ से निकलेगा सर।
उधर से डालेंगे इधर निकलेगा।
जी।
ये चॉप कटर है जो आप देख रहे हैं और भाई साहब बता रहे हैं इसके बारे में। और ये गोट फार्म हमने पहले भी दिखाया हुआ था, अब भी दिखाया है और इस बीच के एक्सपीरियंस को हमने समझाने की कोशिश की।
Yes sir.
तो ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक कर लें।
जी।
धन्यवाद। मैं omprakash ausar, धन्यवाद।